नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का। दोस्तों आज हम देखेंगे ज्ञान बिंदु gs academy का प्रैक्टिस सेट, और ये जो प्रैक्टिस सेट होने वाला है ये आपका सेट नंबर टू होने वाला है और इसके पहले का सेट वन आपका अपलोड कर दिया गया था। बात करेंगे ज्ञान बिंदु gs academy का, तो ये आपका नाइन्टी नाइन रुपये का जो ये बैच कराया जा रहा है उसी का प्रैक्टिस सेट है। तो आप सभी लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, सभी क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट है। इसका देखिए सेट वन जो है मैंने कल अपलोड कर दिया था और आज हम जो देखेंगे आपका क्लास जो आपका सेट नंबर टू है इसी को हम देखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न क्या है देख लेते हैं। तो देखिए उससे पहले आप सभी लोग को एक और बात बता दिया जाए आपको। देखिए आप सभी लोग का टारगेट बैच स्टार्ट हो चुका है, सभी को पता है, बहुत लोग जुड़ चुके हैं। तो अगर आप सभी लोग को भी टारगेट बैच में जुड़ना है तो जुड़िए, क्योंकि उसमें जो है डेली बेस पे सेट दिया जा रहा है और फुल लेंथ सेट दिया जा रहा है, जैसे मैथ्स रीजनिंग हो गया, GK GS हो गया और डिटेल के साथ दिया जा रहा है। तो चलिए आज का पहला प्रश्न क्या है देख लेते हैं। पहला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है, यानी इनमें से पूछ रहा है कि गलत कौन सा है। तो देखिए आपका जो पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था आपका पंद्रह छब्बीस सही है, खानवा का युद्ध जो है आपका पंद्रह सत्ताईस सही है, घाघरा का जो युद्ध हुआ था पंद्रह सौ उनतीस, जो आपका चंद्री के युद्ध है पंद्रह सौ तीस, यही आपका गलत हो जाएगा। बाकी आपका ए बी सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, बोल रहा है कि हुमायूं द्वारा लड़े गए चार प्रमुख युद्धों का तिथि अनुसार सही क्रम अंकित करके बताइएगा। तो यहाँ पे तिथि तो नहीं दिया गया, लेकिन ये पूछ रहा है कि क्रम के हिसाब से आपका पहले कौन सा युद्ध हुआ था और कैसे कैसे क्या सब युद्ध था, तो वही आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर टू की अगर हम बात करेंगे तो हुमायूं के द्वारा चार युद्ध लड़ा गया था, उसमें से आपका दोहरिया हो जाएगा, चौसा हो जाएगा, कन्नौज और सरहिंद हो जाएगा। कन्नौज को बिलग्राम भी बोलते हैं बहुत लोग, तो आपका डी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, आप सभी लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, बोल रहा है निम्नलिखित युद्धों में से किस एक में बाबर ने जिहाद की घोषणा किया था। वेरी इंपॉर्टेंट, देखिए जिहाद का नारा दिया था बाबर ने, वो कौन सा युद्ध था? तो देखिए इसका उत्तर आपको याद ही होगा। क्वेश्चन नंबर तीन का हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, खानवा का युद्ध, जो कि आपका पंद्रह सौ सत्ताईस में हुआ था खानवा का युद्ध। तो इसी में क्या है कि जिहाद का नारा दिया था तो और इसी की वजह से ये युद्ध भी जीता था उसने। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर कि बाबर ने सर्वप्रथम पातशाह की पदवी जो है धारण किया था कहाँ में? पातशाह। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फोर का उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, काबुल में किया था। कहाँ पे? काबुल, यानी ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा। देखिए जो आपका सेट नंबर टू है ये आपका मुग़ल वंश से सभी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं देखेंगे आप तो मध्यकालीन का जो आपका टॉपिक होता है, जो आपका मध्यकालीन का चैप्टर है, उसमें आपका 50 परसेंट अगर हम बात करेंगे तो आपका मुग़ल वंश ही कवर किया है। तो मुग़ल वंश से आपका प्रश्न आएगा ही आएगा, और ये सब जो प्रश्न है आपका सेलेक्टेड है, तो इसको आप जरूर देखिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आप सभी लोग कितना प्रश्न सही कर पा रहे हैं। इसमें देखिए आपका बोला है कि नीचे दिए गए कूट के हिसाब से आपको आंसर बोलना है। देखिए कथन हम ए पढ़ लेते हैं, बाबर ने बाबरनामा तुर्की में लिखा था, और कथन आर बोला कि तुर्की मुगल दरबार की राजभाषा था। तो इस प्रकार से आपका दोनों में से कौन सही हो जाएगा? तो देखिए आपका पांचवा का सी हो जाएगा, ए सही है, आर गलत हो जाएगा। बाबर ने बाबरनामा जो है तुर्की में लिखा था, ये आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, बोल रहा है कि कृषकों की सहायता के लिए किस मध्यकालीन भारतीय शासक ने पट्टा एवं कबूलियत की व्यवस्था प्रारंभ किया था? पट्टा एवं कबूलियत, जो पट्टा एवं कबूलियत व्यवस्था था इसने किसने शुरू किया था? तो ये आपका शेरशाह के द्वारा शुरू किया गया था। बी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की मात्र एक मुट्ठी बाजरे के चक्कर में मैंने अपना साम्राज्य खो दिया होता, इस यानी यह जो कथन है किससे संबंधित है? तो क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर आपका हो जाएगा शेरशाह। शेरशाह के द्वारा यह कथन कहा गया था, यानी ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा। मात्र एक मुट्ठी बाजरे के चक्कर में मैंने अपना साम्राज्य जो है खो दिया होता, ये शेरशाह के द्वारा कहा गया था। अगला प्रश्न है कि शेरशाह की लगान व्यवस्था कैसे था? शेरशाह की जो लगान व्यवस्था थी वो कैसी थी? तो देखिए क्वेश्चन नंबर एट का आंसर आपका हो जाएगा रैयतवाड़ी। ये सब प्रश्न इंपॉर्टेंट है, आप सब लोग इग्नोर नहीं कीजिएगा और इसको अच्छे से कोशिश कीजिएगा याद करने का, ठीक है। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। हल्दी घाटी के युद्ध जो है किनके बीच लड़ा गया था? हल्दी घाटी का युद्ध जो है किनके बीच लड़ा गया था? तो ये जो हल्दी घाटी अगर हम बात करेंगे तो देखिए अकबर और महाराणा प्रताप के बीच में लड़ा गया था। ऑप्शन आपका यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि अकबर ने सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध राजपूतों के जिस गृह से स्थापित किए वह वह आपका कौन था? चलिए बताइएगा क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर क्या होगा? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए कछवाहों से। क्या हो जाएगा? ए जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा, आप सभी लोग याद रखेंगे। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे। बोला कि अकबर के साथ युद्ध करने वाली रानी दुर्गावती कौन थी, यानी कहाँ के थी? तो ग्यारह का उत्तर बताइएगा। तो देखिए इसका ग्यारह का उत्तर आपका ऊपर ऑप्शन दिया गया है, इसको हम पढ़ लेते हैं। तो देखा जाए तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा, इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, मंडला गड़क गड़क टंका गड़क टंगा हो जाएगा, यानी ऑप्शन आपका डी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बारह नंबर के मनसबदारी पद्धति को लागू किया था किसने? वेरी इंपॉर्टेंट, मनसबदारी जो पद्धति था ये किसके द्वारा लागू किया गया था? तो देखिए ये आपका अकबर के द्वारा शुरू शुरू किया गया था। ऑप्शन आपका यहाँ पे बारह का ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि वह प्रसिद्ध जैन आचार्य जिसको अकबर ने जगत गुरु की उपाधि जो है सम्मानित किया था वो कौन था? जगत गुरु। देखिए इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी हरि विजय सूरी। हरि विजय सूरी हो जाएगा, आंसर आपका डी सही हो जाएगा। निम्नलिखित अंग्रेजों में से किसे जहांगीर ने इंग्लिश खान की उपाधि से सम्मानित किया था? वेरी इंपॉर्टेंट, इंग्लिश खान। तो देखिए चौदह का उत्तर आपका हो जाएगा विलियम हॉकिंस। विलियम हॉकिंस, ये प्रश्न याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है कि इंग्लिश खान की उपाधि से जहांगीर ने किसको सम्मानित किया था, तो आपका विलियम हॉकिंस हो जाएगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे, जहांगीर ने अपनी आत्मकथा जो है किस भाषा में लिखा था? तो जहांगीर की अगर हम बात करेंगे तो ये आपका फारसी भाषा में लिखा था, आपका ऑप्शन जो है बी सही हो जाएगा। मुमताज महल का असली नाम क्या था? मुमताज महल का असली नाम क्या था? तो आपको आंसर याद ही होगा और आपने आंसर कर दिया होगा।
ऑप्शन आपका हो जाएगा ऑप्शन ए अर्जुमंद बानो बेगम। याद रखेंगे सभी लोग, यहाँ से प्रश्न ये भी आपका पूछता है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह पे। मुगल यानी किस मुगल बादशाह ने बलबन द्वारा प्रारंभ किए गए दरबारी रिवाजों की सिजदा को समाप्त कर दिया था? सिजदा तो समाप्त की अगर हम बात करेंगे तो ये किसके द्वारा करा गया था? तो आपका शाहजहां हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा। लघु अकबर के नाम से किसे जाना जाता है? लघु अकबर यानी छोटा अकबर, तो आपका दारा शिकोह, दारा शिकोह यानी ऑप्शन डी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि धारमट का युद्ध निम्नलिखित में से किनके बीच लड़ा गया था? धारमट का युद्ध, देखिए धर्मट का युद्ध जो है आपका देखा जाए तो औरंगजेब तथा दारा शिकोह के बीच में लड़ा गया था। ऑप्शन आपका यहाँ पे देखा जाए तो सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मुगल बादशाह को दो बार राज्याभिषेक हुआ था? वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से प्रश्न ये भी आपका पूछता है कि कौन से मुगल बादशाह था जो उसको दो बार राज्याभिषेक किया गया था? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा औरंगजेब। याद रखेंगे सभी लोग, भूलेंगे नहीं, औरंगजेब इसका सही उत्तर हो जाएगा। कौन सा मकबरा द्वितीय ताजमहल कहलाता है, यानी दूसरा ताजमहल कहलाता है? तो आ, सबसे पहले याद रखेंगे सभी लोग, ये जो औरंगजेब था किसका लड़का था बताइएगा? शाहजहां का था, तो इसलिए इक्कीस का देखा जाए तो आपका हो जाएगा ऑप्शन सी राबिया उद दौरानी का मकबरा है, क्योंकि ये इसके पिता ने ताजमहल बनवाया था तो उसी के हिसाब से ये भी अपना देखा देखी बनवाया था, तो इसीलिए इसको द्वितीय देखा जाए तो ताजमहल कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि औरंगजेब ने किसको यानी शाहीबात उज जमानी की उपाधि प्रदान की थी? चलिए बताइएगा बाईस का उत्तर क्या होगा? तो ये आपका जो उपाधि दिया गया था कौन सा, शाहीबात उज जमानी, तो ये आपका जहां आरा को दिया गया था, ऑप्शन आपका ए सही हो जाएगा। निम्न में से कौन सम्राट औरंगजेब की पुत्री थी? औरंगजेब की पुत्री कौन थी? तो तेईस का आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी मेहरुन्निसा। क्या हो जाएगा? मेहरुन्निसा इसका सही उत्तर हो जाएगा। अब आते हैं अगले प्रश्न में कि लंपट मूर्ख किस मुगल बादशाह को कहा जाता है? लंपट मूर्ख, तो सभी को पता है कि लंपट मूर्ख जो है आपको जहांदार शाह को कहा जाता है। ऑप्शन आपका देखा जाए तो बी सही इसका उत्तर हो जाएगा। अब एक बार थोड़ा सा आप सीरीज बनाइएगा कि जैसे कौन कौन से मुगल, जैसे आपका पहले बाबर, हुमायूं, अकबर, ये जो स्टार्टिंग में हुए थे ना, आपको ये सब आपको पूरा लिस्ट बना करके यानी ऊपर से नीचे तक लिख करके आपको कमेंट में बताना है कि देखते हैं आपको कितना याद है बाबर के बारे में, सॉरी मुगल के बारे में। सीरीज आपको याद है कि नहीं कि उसके बाद पहले कौन आया था, फिर उसके बाद कौन आया था, तो ये आपको याद होना चाहिए क्योंकि सीरीज भी कभी कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा संगीत वाद्य बजाने में औरंगजेब की दक्षता थी? चलिए बताइएगा, पच्चीस का आंसर आपका हो जाएगा। ऑप्शन के हिसाब से देखा जाए तो सी आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा वीणा। वीणा यहाँ पे आपका दिया हुआ है, सी करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 26 पे, बोल रहा है कि तरल मोजाइक मॉडल के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करके बताइए कौन सा कथन यहाँ पे सही है। तो चलिए इसको देख लेते हैं। देखिए यह मॉडल जो है कोशिका झिल्ली के संरचना को बताता है, जो कि सही है। यह मॉडल 1972 में सिंगर और निकोलसन ने प्रस्तुत किया था, ये भी आपका सही है। इस मॉडल के अनुसार कोशिका झिल्ली, यहाँ पे देखिए इल्ली लिखा है, कोशिका इल्ली के संरचना में दो फास्फोलिपिड अणुओं की परतों के बीच बीच में गोलाकार प्रोटीन रहता है। तो इस प्रकार से आंसर आपका एक दो तीन तीनों सही हो जाएगा। अब आते हैं अगले प्रश्न पे। आपका अगला प्रश्न क्या बोला कि कोशिका अंगक, बोला है कोशिका अंगक राइबोसोम के संबंध में कौन सा कथन एक सही नहीं है। चलिए बताइएगा इसमें आपका गलत कौन सा है। 27 का उत्तर आपका डी गलत हो जाएगा, राइबोसोम प्रोटीन तथा लिपिड के बने होते हैं, ये आपका गलत हो जाएगा। बाकी जो आपका ऑप्शन दिया गया है सभी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोला है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सही कथन कौन सा है चुन करके बताना है। तो 28 की अगर हम बात करेंगे, न तो एक सही है और न ही दो सही है, ऑप्शन आपका डी सही हो जाएगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, सही कथन चुन करके बताइए। तो हम इसको देख लेते हैं। देखिए डीएनए को आनुवांशिक पदार्थ कहा जाता है, ये कि सही है। जीन को आनुवांशिक इकाई भी कहा जाता है। तो आपका इस प्रकार से देखा जाए तो एक तथा दो दोनों सही आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं, यानी गलत कौन सा है। तो चलिए इसको भी हम देख लेते हैं। देखिए कोशिका का पावर हाउस जो है माइटोकॉन्ड्रिया कहा जाता है। सबसे बड़ा अंग जो है आपका लवक है। आत्महत्या की थैली जो है आपको लाइसोसोम, बाकी आपका पैलेड कण जो है आपका स्पोरोसोम जो है आपका गलत हो जाएगा। बाकी ए बी सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी रचनाएं पादप कोशिका में पाए जाते हैं परंतु जंतु कोशिका में नहीं पाए जाते हैं। चलिए बताइएगा थर्टी वन का आंसर आपका क्या होगा। देखिए इसका उत्तर आपका हो जाएगा इनमें से सभी हो जाएगा, यानी लवक हो जाएगा, बड़ी रिक्तियां हो जाएगा और कोशिका भित्ति हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपका ए बी सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका सिद्धांत के अनुसार कोशिका विभाजन में मुख्य दृष्टिकर्ता, माफ कीजिएगा सृष्टिकर्ता की भूमिका कौन निभाता है। क्रिएटर की भूमिका जो है कौन निभाता है। तो ये जो निभाता है ये आपका केंद्रक निभाता है, यानी ऑप्शन जो है आपका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिका अंगक अपने डीएनए में उपस्थित जीन को सम्मिलित करते हुए इसके स्वयं को प्रोटीनों का संश्लेषण करता है, बताइएगा। देखिए इसका आंसर आपका हो जाएगा 33 का ऑप्शन सी हो जाएगा, ए तथा बी दोनों हो जाएगा, माइटोकॉन्ड्रिया हो जाएगा और लवक हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपका सी सही आंसर हो जाएगा। एक प्रारूप कोशिका के अंगक है, माफ कीजिएगा फिर से पढ़ लेते हैं, एक प्रारूपिक कोशिका के अंतर्गत है कौन कौन से।
एक प्रारूपिक कोशिका के अंतर्गत कौन सा है? तो 34 का आंसर आपका हो जाएगा साइटोसोम हो जाएगा एवं केंद्रक हो जाएगा। तो आपका आंसर जो है डी सही हो जाएगा। आगे देखेंगे रंगीन लवक को कहा जाता है क्या? रंगीन लवक को क्या कहते हैं? इसको हम देखा है तो क्रोमोप्लास्ट कहते हैं, यानी ऑप्शन आपका सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्रोमो क्रोमोसोम के अंतिम सिरा को कहते हैं क्या? अंतिम सिरा को क्या कहते हैं? तो इसको देखा जाए तो आपका लिमोमियर कहते हैं, या सॉरी माफ कीजिएगा टीलो टीलोमियर लिखा गया है। ऑप्शन आपका देखा जाए थर्टी सिक्स का सी सही आंसर हो जाएगा। अब आते हैं अगले प्रश्न पे, यानी अगला प्रश्न आपका थर्टी सेवन है, इसमें आपको देख लेते हैं, इसमें भी आपका अच्छा प्रश्न है। लाइसोस लाइसोस एक सेकेंड थोड़ा सा ब्लर हो गया है, इसको सही होने दीजिए। लाइसोसोम में जमा रहता है क्या? लाइसोसोम में क्या जमा रहता है? तो देखा जाए तो आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, पाचक एंजाइम हो जाएगा, डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं कि जीवित कोशिका के भीतर ऊर्जा स्रोत पूछ रहा है। जीवित कोशिका के भीतर ऊर्जा स्रोत की अगर हम बात करेंगे तो आंसर आपका हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया। क्या हो जाएगा? माइटोकॉन्ड्रिया जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बोल रहा है कि अवर्णी लवक लवक का मुख्य कार्य क्या है? अवर्णी लवक का मुख्य कार्य क्या है? तो इसका कार्य यही होता है खाद्य पदार्थों का संचय करना, यानी ऑप्शन जो है आपका बी सही आंसर हो जाएगा। झिल्ली युक्त कोशिकांग में पाए जाते हैं क्या? झिल्ली युक्त कोशिकांग में पाए जाते हैं, तो देखा जाए तो 40 का उत्तर आपका हो जाएगा यूकैरियोटिक में, यानी ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। वसा एवं कोलेस्ट्रॉल संश्लेषण में भाग लेता है। वसा एवं कोलेस्ट्रॉल संश्लेषण में भाग लेता है क्या? तो देखिए इसका आंसर आपका हो जाएगा चिकनी ईआर, यानी ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कोशिकांगों में कौन ईआर संश्लेषित पदार्थों का संचयन, रूपांतरण तथा पैकिंग कर कोशिका के अंदर एक बाहर भेजता है? कोशिका के अंदर एवं बाहर भेजता है, तो देखिए इसका उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी गाल्जी, यानी गाल्जी उपकरण हो जाएगा। डी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। अब आते हैं 43 पे, बोला कि जीवाणु एवं वायरस से रक्षा करने वाला कोशिकांग है। जीवाणु एवं वायरस से रक्षा करने वाला कोशिकांग है, तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन डी लाइसोसोम हो जाएगा, याद रखेंगे। रंगहीन एवं श्वेत प्लास्टिड को क्या कहते हैं? रंगहीन एवं श्वेत प्लास्टिड को क्या कहते हैं? इसको हम फाइनली अगर हम बात करेंगे तो आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, ल्यूकोप्लास्ट हो जाएगा, आंसर सी हो जाएगा। कोशिका कला वर्णात्म वर्णात्मतः पारगम्य होती है, ऐसा क्यों पारगम्य होती है, यही आपका पूछ रहा है। तो देखिए इसका उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, यह कुछ अणुओं के अंदर या बाहर की ओर संचर यानी संचलन कोशिका में होते होने देती है, जबकि अन्य अणुओं के संचलन को रोक दिया जाता है, यानी ऑप्शन के हिसाब से आपका डी सही हो जाएगा।
कोशिका के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं, यानी गलत कौन सा है कोशिका के बारे में। देखिए, सभी देह जो ऊतकों में एक ही प्रकार के कोशिका विद्यमान है, यही आपका गलत है। बाकी जो सही है उसको हम देख लेते हैं। कोशिकाओं के आकार और अमाप विशिष्ट कार्यों के संबंधित होते हैं, सही है। कुछ कोशिकाओं के बदलते आकार होते हैं। प्रत्येक कोशिका में निष्पादन की अपनी क्षमता होती है, ठीक है। आगे देखेंगे, निम्नलिखित में सबसे छोटी कोशिका कौन सी है? इनमें से आपका सबसे छोटा कोशिका पूछ रहा है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी माइकोप्लाज्म हो जाएगा। आप सभी लोग याद रखेंगे। सेल यानी सेल जो है किस नाम की जीव वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम किया था, सर्वप्रथम दिया था सेल के, अगर आपको पता ही होगा, आपका आंसर हो आपका हो जाएगा ऑप्शन सी रॉबर्ट हुक। अब आपको बताना है कि ये कब किया गया था, सन आपको कमेंट में बताना है अगर आपको याद है तो। अब आते हैं अगले प्रश्न पर कि निम्नलिखित में से किसने यह मूल अवधारणा प्रस्तुत की थी कि सभी जीव कोशिकाओं के बने होते हैं? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा दो और चार, लाइडेन, यहाँ पे लाइडेन हो जाएगा, चौथा आपका है टी स्वान हो जाएगा। आखिरी प्रश्न है कि अधिक लवण वाले विलयन में एक कोशिका को रखने पर, रखने पर वह सिकुड़ जाती है, ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि जल बाह्य परासरण द्वारा बाहर निकलता है, यानी ऑप्शन आपका भी सही हो जाएगा। तो फ्रेंड इसका 150 क्वेश्चन समाप्त हो गया है। वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके बताइएगा। टारगेट बैच से जल्दी से जुड़ जाइए, नहीं तो फुल हो जाएगा ग्रुप, तो फिर आप जुड़ नहीं पाएंगे। और कितना प्रश्न आप सही किए हैं ये भी आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलता है एक नई वीडियो में, आज के लिए इतना ही।